कि प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सुचालक हो जाएगा, यानी कि which of the following is a good conductor of electricity. तो यहाँ पे बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा है जो विद्युत का सुचालक हो जाएगा, मैग्नीशियम, गैलियम, कॉपर और डी है इनमें से सभी। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह कॉपर के साथ चला, चला जाएगा, यानी कि जो सी है यानी कि सी यू, इनका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि which of the following is a semiconductor, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा है जो अर्धचालक हो जाएगा, सिलिकॉन, ए जी, सी यू और एफ ई। यहाँ पे अर्धचालक का बात किया गया है तो अर्धचालक यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं यानी कि सेमीकंडक्टर एस आई यानी कि सिलिकॉन, उनका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आंसर आप अपना बताते हुए चले चलिएगा दोस्तों, क्योंकि इससे पता चलेगा कि आपकी जो तैयारी है कितनी धाकड़ तरीके से हो रही है। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि निम्नलिखित में से कौन सी सांद्रता इकाई ताप पर निर्भर नहीं करती है। तो यहाँ पे बता दीजिए कि which one of the following concentration unit does not depend. तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह तीन का सी यानी कि मोललता हो जाएगा, मोललिटी। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे फोर्थ नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि सोडा वाटर क्या है, what is soda water. तो सोडा वाटर जो होता है जल में सी ओ टू गैस का विलयन होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि लोहे के, लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं। तो इसमें हम लोग जब करते हैं तो यह P B S O four यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे इंग्लिश वाले यहाँ पे देख सकते हैं कि which of the following is use to protect iron from rusting. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो डी है यह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि which of the following is necessary for rusting of iron, यानी कि लोहे पर जंग लगने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक होता है, शुष्क वायु, आर्द्र वायु, आसुत जल या ऑक्सीजन और सी ओ टू। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि लोहे पर जंग लगने के लिए निम्नलिखित में से कौन आवश्यक होता है। तो यहाँ पे सिक्स का आंसर जो हो जाएगा वह आर्द्र वायु हो जाएगा, यानी कि जो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मॉइस्चर आयर, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि which of the following is a is the strongest oxidising agent, यानी कि निम्नलिखित में से सबसे प्रबल ऑक्सीकारक कौन सा हो जाएगा, C L two, F two, I two या B R two. तो यहाँ पे सबसे प्रबल ऑक्सीकारक बताना है कि कौन सा पदार्थ जो है वह हो जाएगा। तो जब भी अगर ऑक्सीकारक का बात करें तो यह एफ टू के साथ इसका राइट आंसर चल जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और वहीं अगर अवकारक दो-, दोस्तों करता अवकारक, तो अवकारक के रूप में आई टू होता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि in which of the following metallic bond is found, यानी कि धात्विक बंधन इनमें से किसमें पाया जाता है, धातु, अधातु, साधारण नमक या जल। तो यहाँ पे धात्विक बंधन का बात किया गया है। ये प्रश्नोत्तर सुनते ही आप सभी का जो है वह आंसर आगे होगा कि धात्विक बंधन जाहिर सी बात है यह धातु में ही होगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए है यानी कि मेटल, उनका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चैनल पर अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर इस वीडियो को शेयर करने का प्रयास कीजिएगा। इस पर अब वही सेशन आएंगी जो आपके लिए की ऑफ सक्सेस का कार्य करेगी। तो चैनल पर अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि निम्नलिखित में कौन सिनेबार है, P B S, H G S, H G two C L two और H G C L two. तो यहाँ पे which of the following is cinnabar. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में अभी के अभी छाप दीजिए दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन जो है वह सिनेबार है। तो ये एच जी एस के साथ इसका राइट आंसर चलेगा, ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि ऑक्सीजन के बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, यानी कि the outermost electronic configuration of oxygen. तो ऑक्सीजन का क्या होता है, तो एट हो-, एट होता है। तो एट को हम लोग क्या लिखते हैं, one S two, one S two, two S two, two P four, two P four. तो यहाँ पे दो दो चार आठ, चार चार आठ, यानी कि टू एस टू और टू पी फोर, यानी कि अंतिम कक्षा का पूछा गया है, यानी कि बाहरी कक्षा का। यहाँ पे two S, two S two और टू पी फोर देखेंगे किस ऑप्शन में है, यानी कि टू एस टू और टू पी फोर ये किस ऑप्शन में है। तो ये ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि the number of electrons present in the outermost orbit of magnesium is. तो यहाँ पे बताना है कि मैग्नीशियम धातु के बाह्यतम कक्षा में पाए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है। तो यहाँ पे फोर, तीन, दो और एक, चार ऑप्शन आपको दिया गया है। इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि the number of electrons present in the outermost orbit of magnesium is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा दो, यानी कि दो जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सॉरी जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि पी ऑर्बिटल का आकार क्या होता है। The shape of P orbital S पी, डी और एफ। एस का क्या होता है? तो एस का होता है गोलीय, स्फेरिकल गोलीय होता है। और पी का क्या होता है? तो डम्बेल होता है, एस पी डी। डी का क्या होता है? तो डबल डम्बेल होता है, डबल डम्बेल, डम्बेल। और एफ का क्या होता है? तो ये जटिल होता है। तो यहाँ पे हम लोगों से क्या पूछा गया है दोस्तों कि पी ऑर्बिटल का आकार क्या होता है, तो ये डम्बेल के साथ इसका राइट आंसर चल जाएगा, यानी कि जो ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। कभी-कभी सबसे ज़्यादा जो प्रश्न उत्तर पूछा जाता है वह डी उपकक्ष का, यानी कि डी ऑर्बिटल का हम लोगों से सवाल पूछ लिया जाता है कि डी ऑर्बिटल का क्या आकार होता है, तो ये डबल डम्बेल होता है, याद रखिएगा। तो इस ऑर्बिटल के लिए गोलीय होता है इसका आकार, और पी ऑर्बिटल के लिए डम्बेल होता है, डी ऑर्बिटल के लिए डबल डम्बेल होता है और एफ ऑर्बिटल के लिए जटिल होता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा यह ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। गोलीय क्या होता है एस, और डबल डम्बेल होता है डी, और ये तो होता है पी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों अगर सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से अगर नहीं जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को, ये प्रश्न हम लोगों से क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे कास्टिक सोडा कहा जाता है, यानी कि which of the following is known as caustic soda. तो यहाँ पे बताना है कि कास्टिक सोडा निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है। तो यहाँ पे तेरहवां प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा एन ए ओ एच, और एन ए ओ एच इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। और जल्दी से टाइप कर दीजिए दोस्तों कि साधारण नमक का सूत्र क्या होता है। साधारण नमक का यानी कि साधारण साल्ट का सूत्र क्या होता है साधारण नमक का। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए गोली की तरह कि साधारण नमक का सूत्र क्या होता है। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि पोटास एलम is a, यानी कि पोटास एलम है एक युग्म लवण, साधारण यौगिक, इनमें से सभी है जटिल लवण। तो जब भी अगर पोटास एलम का बात किया जाए तो यह जो होता है यह एक युग्म लव-, लवण होता है, यानी कि डबल साल्ट होता है, याद रखिएगा। यानी कि जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि हीरा में कार्बन परमाणु का प्रसंकरण क्या होता है, S P three, S P two, S P और यहाँ पे D two S P three. तो the hybridization of carbon atom in a in diamond is. तो यहाँ पे हीरा में पूछा गया है कि हीरा में कार्बन का परमाणु का प्रसंकरण यानी कि हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है। तो यहाँ पे पंद्रह प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह एस पी थ्री होता है, याद रखिएगा। यानी कि एस पी थ्री जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और एक प्रश्नोत्तर हीरा से ही छाप दीजिए कि हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है, अपवर्तनांक और हीरा का क्रांतिक कोण क्या होता है। दो प्रश्नोत्तर अभी के अभी ही छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में कि हीरा का अपवर्तनांक क्या होता है और हीरा का क्रांतिक कोण कितना होता है, जल्दी से छाप दीजिए दोस्तों। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एस पी थ्री। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि ये देखिए, ये, ये जो आकार है यह यौगिक का नाम बताना है, ये किस यौगिक को इस प्रकार से लिख सकते हैं, फिनॉल, फिनाइल, बेंजीन हाइड्रोक्साइड और बेंजीन। तो यहाँ पे देखिए बेंजीन का हम लोग कैसे बना सकते हैं, तो ऐसे बना सकते हैं बेंजीन। लेकिन ये जो है ये फिनॉल का आकार होता है, यानी कि जो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और जल्दी से एक कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में गोली की तरह कि कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह क्या होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड का, कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह क्या होता है, यानी कार्बोक्सिलिक अम्ल का। तो यहाँ पे बेंजीन का में पाई बॉन्डों की संख्या कितनी होती है, तो हम जानते हैं बेंजीन के जो आकार है इसका जो शेप होता है यह इस प्रकार से बनता है। इसको थोड़ा सा ये इस प्रकार से शेप बनता है। यहाँ पे एक ले मैं बे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। तो जब भी देखिए जहाँ जहाँ डबल बॉन्ड है वहाँ वहाँ एक पाई बनेगा। तो यहाँ पर भी पाई, यहाँ पर भी पाई और यहाँ पर भी पाई बनेगा, ठीक। तो यहाँ पे तीन पाई होता है और यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि छः जगह है एकल बॉन्ड, तो यहाँ पे छः सिग्मा होगा। तो यहाँ पे हम बता सकते हैं दोस्तों कि जो पाई बॉन्ड की जो संख्या है वह तीन होती है और सिग्मा बॉन्ड की जो संख्या होती है वह छः होती है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि white and yellow phosphorus represent which of the following, यानी कि उजला एवं पीला फास्फोरस निम्नलिखित में से क्या है, अपरूप, समभारिक, समस्थानिक या डी है, इनमें से सभी। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर जो हो जाएगा अठारह का वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एल्ट्रोप्स हो जाएगा, यानी कि अपरूप जो होता है वह फास्फोरस का अपरूप होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब माचिस के डिबिया पर कौन सा फास्फोरस का यूज करते हैं, माचिस के डिबिया पर अगर मालूम होगा तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए कि माचिस के जो डिबिया होती है, नहीं होता है कि पर रगड़ने से वह ब-, वह बढ़ने लगता है, तो माचिस के डिब्बे पर कौन सा जो है फास्फोरस का यूज किया जाता है। और सबसे खतरनाक जो फास्फोरस होता है वह उजला फास्फोरस होता है। और यहाँ पे देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा धातु पृथ्वी के में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, which of the following metal is abundantly found in the earth crust. तो यहाँ पे एल्युमिनियम, सोडियम, एफी लोहा और सिलिकॉन। तो यहाँ बता देना है कि कौन सा धातु जो है पृथ्वी में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो ये उन्नीस नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह एल्युमिनियम हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और लौह चुंबकीय पदार्थ के कौन कौन से उदाहरण होते हैं, जल्दी से दो तीन उदाहरण जल्दी से छाप दीजिए कि लौह चुंबकीय पदार्थ के उदाहरण कौन कौन से होते हैं। तो दोस्तों हम पूछे थे कि, कि फास्फोरस यानी कि माचिस के डिब्बे पर कौन सा फास्फोरस लगाया जाता है, तो आप सभी का आया था कि लाल फास्फोरस, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। लाल फास्फोरस का यूज करते हैं माचिस के डिब्बे पर। तो यहाँ पे देखिए कि एफ सी एल एवं बी आर को किस नाम से जाना जाता है, यानी कि F C L and B R are known known by which name. तो यहाँ पे धातु, क्षारीय धातु, हेलोजन या धातु संकरण। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह उसे हेलोजन के नाम से जाना जाता है, यानी कि जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर चैनल से अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि इथीन बहुलीकृत होकर निम्नांकित में से क्या बनाता है। Ethene on polymerization gives which of the following, यानी कि पॉलीथीन, पॉलीप्रोपीन, बेंजीन और डी है इनमें से सभी। तो इथीन बहुलीकृत होकर निम्नलिखित में से क्या नहीं, ए, सॉरी क्या बनाता है। तो इक्कीस नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा पॉलीथीन। और पॉलीथीन यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। पॉलीथीन का बहुलक क्या होता है, तो पॉलीमर, सॉरी मोनोमर क्या होता है, तो इथीन होता है, याद रखिएगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और बेंजीन का सूत्र क्या होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए कि बेंजीन का सूत्र क्या होता है। और यहाँ प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि बेन, ए, सोडियम बेंजोएट और सोडा लाइम के मिश्रण को गर्म करने पर निम्नांकित में से क्या बनता है, मीथेन, इथेन, प्रोपेन या बेंजीन। तो यहाँ ब-, पे बता देना है कि सोडियम बेंजोएट और सो-, सोडा लाइम के मिश्रण को गर्म करने पर निम्नलिखित में से क्या बनता है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा बाईस का, वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बेंजीन का निर्माण होता है। और अभी ही दोस्तों पूछे थे कि बेंजीन का सूत्र क्या होता है, तो जो भी दोस्तों सी सिक्स और एच सिक्स के साथ गए थे उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं स्क्रीन पर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि फिनॉल, जब फिनॉल को जस्ता चूर्ण के साथ गर्म किया जाता है तो क्या बनता है। When phenol is heated which zinc dust it forms. तो यहाँ पे बेंजीन, मीथेन, इथेन और जिंक फिनॉक्साइड। तो ये प्रश्नोत्तर जो है यह दो नंबर में ही पूछ लिया जाता है और पाँच नंबर में ए बी सी डी करके पूछ लिया जाता है। तो जब फिनॉल को जस्ता चूर्ण के साथ जब गर्म किया जाता है तो उस समय जो निर्माण होता है तो बेंजीन का निर्माण होता है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
और यहाँ पे चौबीस नंबर प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि निम्नांकित में से कौन अक्रिय गैस है, यानी कि which one of the following is an inert gas, N A, N E, U और जेड एन। तो यहाँ पे बता देना है कि निम्नांकित में से कौन एक अक्रिय गैस हो जाएगा। तो चौबीस नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेगा, यानी नियॉन जो है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे देखिए कि निम्नलिखित में से कौन बायोडिग्रेडेबल बहुलक हो जाएगा, इनके which of the following polymer is biodegradable. तो यहाँ पे nylon six six P C B A P V C bakelite और सेलुलोज। तो यहाँ पे बता देना है कि निम्नांकित में से कौन बायोडिग्रेडेबल बहुलक हो जाएगा। तो यहाँ पे पच्चीसवां नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह सेलुलोज, यानी कि सेलुलोज जो है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि एल्डिहाइड के ऑक्सीकरण से बनता है। तो यहाँ पे बता देना है कि एल्डिहाइड के ऑक्सीकरण से क्या बनता है। तो इस प्रश्न का राइट जो आंसर हो जाएगा छब्बीस का वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड का निर्माण होता है। तो उस समय दोस्तों पूछे थे कि पूछे थे कि कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह क्या होता है, तो सी डबल ओ एच होता है, याद रखिएगा। और एक प्रश्नोत्तर अभी के अभी छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में कि अल्कोहल का क्रियात्मक समूह क्या होता है, अल्कोहल का अल्कोहल का क्रियात्मक समूह क्या होता है। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि F E H two O five N O S O four में एफ ई का ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है। The oxidation number of F E in F E H two O five N O S O four is. तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा सत्ताईस का वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि प्लस तीन आता है। इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि निम्नलिखित में से कौन एक चिलेटिंग लिगेंड है। तो यहाँ पे which of the following is a chelating ligand. तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि इनमें से कौन जो है वह चिलेटिंग लिगेंड हो जाएगा। तो one comma two ethylene diamine हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और एक प्रश्न तो अभी के अभी ही छाप दीजिए दोस्तों कि अमोनिया का सूत्र क्या होता है, अमोनिया का सूत्र क्या होता है, जल्दी से जल्दी से टाइप कर दीजिए कि अमोनिया का सूत्र क्या होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देखते ही इस प्रश्न का राइट आंसर लगा देंगे कि the oxidation number of C O C O C O C two O four whole thrice तीन माइनस is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर आता है उनतीस का वो आता है प्लस तीन, यानी कि इसका भी प्लस तीन ही होगा, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे देखिए, देखिए यहाँ पे देखिए सीओ को तो एक्स मानेंगे और ये इसका जो मान होता है वह जीरो होता है, और जो यहाँ पे माइनस है यहाँ पे ये तो इधर ही माइनस के साथ उतरता है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे हाँ तो यहाँ पे देखिए ये सी टू ओ फोर जो है इसका मान ही जीरो होता है, तो इसमें कुछ से गुना करेंगे तो जीरो ही होगा। तो यहाँ पे जो माइनस यहाँ पे तीन है तो यहाँ पे तीन और बराबर के साथ हम जीरो के साथ करते हैं तो एक्स बराबर प्लस तीन हो जाएगा, ठीक, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है। निम्नांकित में से कौन पहली संक्रमण श्रृंखला का तत्व नहीं है? तो which of the following is not an element of first transition series. तो यहाँ पे बता देना है कि निम्नलिखित में से कौन संक्रमण श्रृंखला का तत्व नहीं हो जाएगा। तो यहाँ पे तीसरा प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो सी है, यानी कि ए जी, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और ये प्रश्नोत्तर देखते ही आप सभी का जो नहीं होता है कि मन में लड्डू फूट जाता है कि इसका राइट आंसर क्या हो, होगा दोस्तों कि the oxidation number of N I N N I C O four is. तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, जीरो, दो, तीन और चार। तो इस प्रश्न का आंख मूंद कर भी आप आंसर देंगे तो आपका सही ही आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यानी कि शून्य, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों अगर चैनल पर अगर नए जुड़े हों तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जरूर ही अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा दोस्तों। अब, अब जो जो वही सेशन अब आएंगे जो आपके लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों। और यहाँ पे देखिए कि एक्स ई ए फोर का आकार होता है रैखिक, वर्गतलीय, पिरामिडल, चतुष्फलकीय। तो यहाँ पे the shape of X E X E A four is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह स्क्वायर प्लेनर के साथ इसका राइट आंसर चल जाएगा, यानी कि जो ऑप्शन और जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वर्गतलीय होता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को जो कि काफ़ी वी वी आई प्रश्न है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सी gas H two S O four में घुलकर ओलियम का निर्माण करती है? Which of the following gas dissolve in H two S O four to from oleum. तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा, उम्मीद करते हैं आप सभी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर दे दिए होंगे एस ओ थ्री, जो कि राइट आंसर हो जाएगा सल्फर ट्राइऑक्साइड, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे ये प्रश्नोत्तर कहाँ छुप, छुप गया था दोस्तों, ये प्रश्नोत्तर देखते ही नहीं होता है, इसका भी ए, नाम सुनते ही आपका मन में लड्डू फूट गया होगा कि हम सबसे पहले इसका आंसर हम ही बताएंगे। तो फेन उत्प्लावन विधि द्वारा किस प्रकार के अयस्क का संधारण किया जाता है? सल्फाइड, सल्फाइट, ऑक्साइड या कार्बोनेट। तो यहाँ पे जो किया जाता है सल्फाइड अयस्क का किया जाता है, यानी कि हम लोगों से क्या क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि सल्फाइड अयस्कों का संधारण किस विधि से किया जाता है? तो फेन उत्प्लावन विधि से किया जाता है, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे लोहे का मुख्य अयस्क पूछा गया है, यहाँ पे सूत्रे पूछ लिया गया है, ये F E three O four, F E C O three, F E two O three और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो लोहे का मुख्य जो अयस्क होता है दोस्तों पैंतीस का, वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि F E two, F E three O four, यानी कि इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर ए के साथ चल, चला जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि ये प्रश्न उत्तर क्या होगा कि H A C double O H का I U P S C नाम क्या होता है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा? The IUPAC name of H C double O H. तो दोस्तों मान लीजिए अगर इसका अगर साधारण नाम अगर कहता साधारण नाम तो ये फॉर्मिक एसिड के साथ इसका राइट आंसर चला जाता, लेकिन यहाँ पे आईयूपीएसी नाम पूछा गया है तो एक कार्बन है तो मेथ होगा, तो मिथेनोइक एसिड, तो मिथेनोइक अम्ल हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि ketone on reduction with L I A L H four H two O gives. तो यहाँ पे कीटोन का अवकरण लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड के साथ एच टू ओ के साथ जब कराते हैं तो उस समय क्या निर्माण होता है? Primary alcohol, secondary alcohol, alkane या टर्शियरी अल्कोहल। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा सैंतीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सेकेंडरी अल्कोहल का निर्माण होता है। इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और कॉपर का मुख्य अयस्क क्या होता है? The chief of ore of copper. यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? Copper pyrite, copper glance, galena या सीडेराइट। तो यहाँ पे देखिए कि कॉपर का मुख्य अयस्क क्या होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कॉपर पायराइट होता है, याद रखिएगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और जल्दी से एक प्रश्न होता है, जल्दी से छाप दीजिए कि लोहा का मुख्य अयस्क क्या होता है? लोहा का मुख्य अयस्क क्या होता है? मुख्य अयस्क यानी कि ओर, लोहा का मुख्य ओर क्या होता है, जल्दी से टाइप कर दीजिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पे प्रश्न आपके सामने भी आ चुका है कि इथेनॉल जल में घुलनशील है, ठीक, क्योंकि यह जल के साथ बनाता है। Ethanol is soluble in water due to formation of a bond with water. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा उनचालीस का, वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हाइड्रोजन बॉन्ड, यानी कि एच बॉन्ड बनाता है, यानी कि इथेनॉल जल में घुलनशील है क्योंकि यह एच बॉन्ड के साथ बनाता है, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो सी है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि यहाँ पे देखिए C S three C O C S three का I U P S C नाम क्या होता है, यहाँ बता देना है। तो ये तो ये तो कीटोन के साथ जुड़ा है, यानी कि सी, हम लोग जानते हैं कि कीटोन का क्रियात्मक समूह जो होता है वह इस प्रकार से होता है, यानी कि सी ओ भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये तो सी के साथ डबल बॉन्ड के साथ यहाँ पे ओ जुड़ा है और यहाँ पे सी एस थ्री है और यहाँ पे सी एस थ्री हो जाएगा, तो C S three meth eth prop यानी प्रोपेनॉन, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं प्रश्न को कि ग्लूकोज निम्नांकित में से किस प्रकार का कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा, which of the following type of carbohydrate is glucose. तो यहाँ पे मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड, ओलिगोसेक्राइड या पॉलीसेक्राइड। तो जब भी दोस्तों यहाँ पे ग्लूकोज का बात किया जाए तो ग्लूकोज जो होता है दोस्तों वह होता है मोनोसेक्राइड, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर है मोनोसेक्राइड।
और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों। C S three C double O H is a, यानी कि मोनो बेसिक अम्ल, डाई बेसिक अम्ल, ट्राई बेसिक अम्ल या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे बता देना है कि C S three C double O H इसका कौन सा अम्ल है। अ-, अगर दोस्तों I U P S C नाम अगर कहा था, I U P S C नाम, तो इस प्रश्न का I U P S C नाम अगर कहता तो मेथ इथेनोइक एसिड इसे लिखते हैं, इथेनोइक एसिड अगर I U P S C नाम पूछा था तो। लेकिन इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो ये इसे हम लोग मोनोबेसिक अम्ल के नाम से जानते हैं, यानी कि ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन।